So let's start with the Streamlit app. Streamlit क्या होती है ऑलरेडी आप में से काफ़ी लोगों को मैंने पहले भी बताया हुआ है, या आप ज़ाहिर बात है इससे पिछले लेक्चर के अंदर आप देख सकते हैं कि Streamlit क्या होती है। लेकिन एक छोटा सा इंट्रोडक्शन मैं बता देता हूँ कि जब भी आप Data Science में काम करते हैं, आप Data Science से रिलेटेड web apps बनाते हैं, जिन्हें हम सॉफ्टवेयर्स भी बोलते हैं, वेब सॉफ्टवेयर्स भी बोल देते हैं, और अक्सर औकात लोग उन्हें मतलब Data Science के सॉफ्टवेयर्स भी बोलते हैं। एप्लीकेशंस होती हैं तो वेब वेबसाइट पे चलती हैं। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि Streamlit की ऐप बनाते वक्त हमें किन चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है और कैसे स्टार्ट किया जाता है। मेरी स्क्रीन आपके सामने नज़र आ रही होगी और यहाँ पे Streamlit की ऐप जब आप बनाते हैं, एक Data Science की ऐप, तो आप सबसे पहले अपना आइडिया जो है उसे रिफाइन करते हैं। सबसे पहले आपका आइडिया कि करना क्या है, ठीक है, फिर उसके सारे डब्ल्यू एच क्वेश्चंस बनाते हैं, फिर आप डिफाइन करते हैं कि लिमिटेड क्या होगा उसके अंदर, और एट द एंड ये किसके लिए है, फॉर होम। तो इस तरह के क्वेश्चंस जब आप डिफाइन करते हैं तो उसी के अंदर आपका पूरे का पूरा आइडिया जो है वो बन जाता है। हमारी जो आज की ऐप है उसको हम स्टॉक मार्केट के डेटा पे बनाएंगे, ठीक है। स्टॉक मार्केट का डेटा होगा हमारा, और ये डेटा सीएसवी फाइल के अंदर नहीं होगा, but we will fetch online. Online इसको फेच करेंगे या स्क्रैप करेंगे हम, और जब हम डेटा को स्क्रैप करेंगे फिर इसको व्यू करने के बाद हम डेटा की डिफरेंट किस्म की विजुअलाइजेशन करवाएंगे, विजुअलाइजेशन, और एट द एंड हम एक मॉडल यूज करेंगे विच इज कॉल्ड सरीमा, या आप एरीमा मॉडल की एडवांस फॉर्म इसे बोल सकते हैं, auto regressive integrated moving average से, seasonal auto regressive integrated moving average with exogenous values. तो हम उस मॉडल को यूज करने वाले हैं, और मॉडल को यूज करने के बाद हम फर्दर क्या करेंगे इसी चीज के अंदर, वी विल सी कि मॉडल जो है ये फोरकास्ट कैसी देता है। हम उस फोरकास्ट के बेस के ऊपर डेटा को विजुअलाइज करवाएंगे, मतलब forecasted data versus original data. जब वो हो जाएगा फिर हम एक बटन देंगे एंड पे which where you can save that file into CSV. CSV के अंदर उस फाइल को आप सेव कर लेंगे। सो ये सारा काम है, लेकिन ये तो हमने आइडिया बना लिया। अब जाहिर बात है जब स्टॉक मार्केट का डेटा है तो हम ऑनलाइन फेच कर रहे हैं, तो ये उसके लिए होगा which are interested in stock market forecasting.
जब स्टॉक मार्केट की forecasting के लिए कोई भी इंटरेस्टेड बंदा होता है या इंटरेस्टेड पार्टी होती है तो उसके लिए ये हम ऐप बनाने वाले हैं। अब जाहिर बात है जब आप ऐप के बारे में सोचते हैं then you also think about app design. So design पहले कर लेना बेहतर होता है कदरे इसके कि आप इसको बाद में करें। सबसे पहली चीज हमारा यहाँ पे आएगा टाइटल, ये टाइटल हो जाएगा जो भी उसका नाम है। Then we will have some kind of subtitle here, ठीक है। यहाँ पे हम स्लाइड बार के अंदर ये पूछेंगे कि आपने स्टार्ट डेट कौन सी रखनी है स्टॉक मार्केट के डेटा की, एंड डेट क्या रखनी है, और ये यूजर इनपुट होगी, ये दोनों चीजें यूजर इनपुट होगी। फिर इसके बाद हम टिकर लेवल यानी कि स्टॉक मार्केट किस चीज की आपने लेनी है उसका हम एक ड्रॉप डाउन लिस्ट देंगे यहाँ पे कि आप इसमें से सिलेक्ट कर लें, और मैं कोई 10-15 इसके अंदर ऐड कर दूंगा या 5-7 ऐड कर दूंगा, and based on your preference आप अपनी मर्जी से डिफरेंट किस्म के स्टॉक मार्केट का डेटा ऐड कर सकते हैं। जब ये आप ऐड करेंगे तो आपके पास एक डेटा सेट बन जाएगा which you can view here. उस डेटा सेट को आप यहाँ पे लाएंगे, फिर उस डेटा को हम विजुअलाइज करेंगे using some line plots, and then उसी डेटा के ऊपर ऑटोमेटिकली यहाँ पे forecasting का हम एक एल्गोरिथम लगा देंगे जो हम ट्रेन करेंगे उसी डेटा पे जो हमारे पास आएगा। मतलब ये जो डेटा आएगा इसी पे हमारा डेटा मॉडल ट्रेन होगा, सेरीमैक्स या सरीमा जिसे हम बोलते हैं। Forecasting के बाद हमारी जो प्रेडिक्टेड डेटा होगा वो हिस्ट्री के डेटा के हम साथ में एट द एंड 20 दिन, 25 दिन, 30 दिन का डेटा जो है उसे प्रेडिक्ट करके ऐसे लगा देंगे। फिर हम लास्ट पे एक बटन देंगे कि भाई यहां से आप डेटा को सेव भी कर सकते हो, यहां से डेटा को सेव भी कर सकते हो। क्लिक करोगे सेव हो जाएगा, क्लिक करोगे सेव नहीं होगा। So based on this thing we will also add some other buttons inside के इस प्लॉट को शो करो ना करो, हाइड कर दो, शो कर दो। There are many other steps involved in that as well. तो ये एक पूरा ए टू जी हमारे पास एक डिजाइन होगा। ये मैंने बिल्कुल लेआउट किया ताकि मुझे मेरी स्टोरी लाइन पता चल जाए मैंने क्या क्या करना है, and then at the end we will see कि हमने किस तरीके से इस डेटा को अपनी मर्जी से आगे लेके चलना है। और हमारे पास डेटा के मल्टीपल कॉलम आते हैं। हम यहाँ पे एक और चीज ऐड कर सकते हैं कि आप एक स्पेसिफिक कॉलम को सिलेक्ट कर लें, यानी कि स्पेसिफिक कॉलम यहाँ पे सिलेक्ट होगा, उस सिलेक्शन की बेस पे आगे forecasting हो। So these are some steps जो हम फॉलो करने वाले हैं इंशाल्लाह अभी इस लेक्चर के अंदर। मैं यहाँ पे अपनी स्क्रीन को स्टॉप करता हूँ और डायरेक्टली हम मूव करते हैं अपनी ऐप के ऊपर।
ये हमारे पास मैंने एक forty app dot P Y, app dot P Y के नाम से एक फाइल बनाई। आप पाइथन की फाइल बनाते हैं, ये मैंने फाइल बना ली है। अब इसके अंदर सारी हमारी कोडिंग चलेगी। कोडिंग के साथ साथ आपके पास यहीं पे, यहाँ पे टर्मिनल ओपन हो जाएगा। ये मैंने टर्मिनल अपना ओपन कर लिया and here we have this Streamlit environment. इस एनवायरनमेंट के अंदर ऑलरेडी मेरे सारे के सारे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हैं, जिसमें आपको Streamlit चाहिए, पांडास चाहिए, नमपाई चाहिए, प्लॉटली चाहिए and there are many other things as well. तो वो आहिस्ता आहिस्ता जब भी मैं लाइब्रेरी का नाम लिखूंगा फ्रॉम that import this और इम्पोर्ट that, तो आपको वो पता चल जाएगा कि ये लाइब्रेरी हमें चाहिए। ये लेक्चर अच्छा खासा डिटेल वाला होने वाला है और अगर कोई बंदा अपना एफ वाई पी से रिलेटेड बनाना चाहता है so it's a nice chance for bachelor C S computer science या Data Science के स्टूडेंट्स के लिए। So it's up to you if you want to utilize this thing. Let's start. सबसे पहले हमने जब ऐप बनानी है तो हम जब भी कोई काम करते हैं हम उसकी लाइब्रेरीज को इंपोर्ट करते हैं। तो हम Step-by-step सारी चीजें लिखेंगे। मैं यहाँ पे लिखता हूँ इंपोर्ट लाइब्रेरीज। जैसे मैंने ये लिखा है, ऑन the other hand आपके पास नीचे यहाँ पे इंटरप्रेटर सेलेक्ट करने का भी बटन आ रहा होगा, आपने सेलेक्ट करके अपना Streamlit का एनवायरनमेंट सेलेक्ट कर लेना। या अगर आपके पास पाइथन इंस्टॉल है और Streamlit की लाइब्रेरी ऑलरेडी इंस्टॉल है, आप उस पर भी काम कर सकते हैं। सबसे पहले मैंने काम करना है import Streamlit as S T। फिर हमने जो लाइब्रेरी यूज करनी है to fetch the data online, that is called import Y finance as Y F। इससे हमारा स्टॉक मार्केट का डेटा ऑनलाइन से हमारे पास फेच हो जाएगा। फिर तीसरी हमारे पास है इंपोर्ट पांडाज एज पीडी, चौथी हमारे पास है इंपोर्ट नमपाई, पांचवी हमारे पास है इंपोर्ट मैटप्लॉटलिब पीएलटी, छठी हमारे पास है import seaborn as S N S, सातवीं हमारे पास है import Plotly Plotly dot graph objects. फिर हमने आठवां करना है import Plotly express dot P S. नवा हमारे पास होगी नवी इंपोर्ट डेट टाइम, दसवीं होगी from date time import date comma time delta, क्योंकि हम डिफरेंस निकालने वाले हैं। एंड then हमारे पास फिर कुछ लाइब्रेरीज ऐसी होंगी जो हमने बाद में यूज करनी है, उसमें मैं यहीं पे लिख देता हूं तो बेहतर होगा। From stats models dot T S A, ARIMA model अगर आपने यूज करना है तो ARIMA, otherwise I will write directly यहाँ पे see seasonal decompose, seasonal decompose करेंगे।
और फिर हम यहाँ पे import stats model API as SM करेंगे। ये कुछ लाइब्रेरीज हमने इंपोर्ट की हैं, ठीक है। और ये लाइब्रेरीज मैं एग्जैक्टली आपको जब ये प्रोजेक्ट हमारा कंप्लीट हो जाएगा उसकी नोटबुक में भी प्रोवाइड कर दूंगा, बट इट्स बेटर कि आप इसको साथ साथ लिखते जाएं। ये लाइब्रेरीज आपने इंस्टॉल करनी है सारी की सारी। Main library Streamlit, yfinance, pandas, numpy, matplotlib, seaborn, Plotly, date time already होती है, stats models and that's it. Okay, अब हमारा काम है जी अपनी वेब ऐप को बनाना। Let's start. हम सबसे पहले क्या करेंगे, टाइटल देंगे, और टाइटल यूनिक होना चाहिए आपकी वेब ऐप का, ठीक है। चैट जीपीटी से भी आप लिख सकते हैं, अपनी मर्जी से भी। अक्सर औकात जब हम टाइटल देते हैं तो सिंपली मैं क्या करता हूँ, एक प्रोजेक्ट बना लेते हैं टाइटल, इसका सॉरी ऑब्जेक्ट बना लेते हैं या ऐप नेम कर लेते हैं। App name is equal to, यहाँ पे आप कोई भी ऐप का नाम दे सकते हैं। मैं इसको कहता हूँ Stock Market Analysis या Stock Market Forecasting ऐप, ठीक है। ये मैंने ऐप नेम दे दिया। Now we have to print that app name, S T dot write लिखेंगे Streamlit के अंदर, तो हमारा यहाँ पे ऐप नेम आ जाएगा। इसके अंदर मैं ऐप नेम प्रिंट कर देता हूँ and then we close the bracket. मैं इसको कंट्रोल एस करता हूँ। अब जैसे मैंने इसको कंट्रोल एस किया है, there are many other things going on here, let me see, let me show you. अब यहाँ पे मैंने इस ऐप को रन करना है, तो मैं टर्मिनल में जाऊंगा, अपना एनवायरनमेंट एक्टिवेट करूंगा जहां पे Streamlit है, और यहाँ पे लिखूंगा Streamlit run forty app dot py. जैसे ही मैं इसको रन करूंगा, यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग होगी और ये मेरे पास एक सेपरेट यूआरएल के अंदर ऐप पूरी की पूरी ओपन हो जाएगी, ठीक है। I will show you now, just a minute. ये मेरे पास ऐप ओपन होगी, ठीक है। तो इस तरीके से आपकी ऐप शो होती जाएगी। जो काम आप वहां पे करते जाएंगे वो यहाँ पे शो होता जाएगा, राइट। अब आपका पहला काम ये है कि ऑब्वियसली मैंने जो मेरे पास चेंजेस आई थी मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे एस टी डॉट राइट नहीं लिखना था, एस टी डॉट टाइटल लिखना था मैंने, ताकि टाइटल जो है हमारे पास बड़ा हो गया है। मैं जैसे लिख के कंट्रोल एस दबाता हूँ तो अगेन उस ऐप के अंदर चीजें अपडेट होना स्टार्ट हो जाती हैं। अभी स्टार्ट में अपडेट नहीं हुई इसमें, उसकी रीजन क्या है? उसकी रीजन ये है कि I didn't click on always rerun. अब आपके पास जो मैं वहां पे काम करूंगा वह यहाँ पे प्रिंट होता जाएगा। It's very simple, ठीक है। अब देखिएगा, मैं वापस जाता हूं अपने कोड के ऊपर। अब मैं यहाँ पे चेंजेस करूंगा, वहां पे वो प्रिंट होती जाएंगी। मैंने सबसे पहले अपना नाम जो है वहां पे लिख दिया। Now we will go further और अब देखते हैं कि किस तरीके से हमारा जो टास्क है वो आगे मूव करता है। टाइटल लिख दिया हमने। अब हमने देना है एक सब हेडर, ठीक है। सब हेडर देने के लिए एस टी डॉट सब।
हेडर मैं लिखता हूँ and this app is created to forecast the stock market price of selected company. ये हम वहां पे सब हेडर दे देते हैं, ठीक है। सब हेडर क्या होगा, उसी के नीचे छोटी सी एक इंफॉर्मेशन आ जाएगी ऐप के नीचे, like this, this app is created to forecast the stock market price of the selected company, ठीक है। आप अपनी मर्जी से सिलेक्ट करेंगे। Then I go back to the app. अब यहाँ पे मैं फर्दर इसको कोड को डिफाइन करता हूँ। फॉर एग्जाम्पल अब मैं चाहता हूँ कि यार यहाँ पे ना कोई इमेज भी आए उसके नीचे, कोई भी इमेज, तो मैं यहाँ पे एक add an image from online source, online resource से भी मैं ले सकता हूँ, अपनी डायरेक्टरी से भी ले सकता हूँ। मैं ऑनलाइन रिसोर्स से लेता हूँ इमेज, तो यहाँ पे सिंपली मैं क्या करूंगा, एस टी डॉट इमेज का फंक्शन लगाऊंगा, S T dot image, image लिखने के बाद यहाँ पे सबसे पहले मैं इमेज का लिंक दूंगा इस ब्रैकेट के अंदर, और इस इमेज के लिंक के साथ आप फॉर एग्जांपल आप कोई भी ऑनलाइन इमेज ले सकते हैं। मैं यहाँ पे जाता हूँ दोबारा से अपनी ऐप के ऊपर, और यहाँ पे मैं कोई भी ऑनलाइन इमेज लेता हूँ स्टॉक मार्केट से रिलेटेड, स्टॉक मार्केट यहाँ पे लिखता हूँ, इमेजेस पे जाता हूँ, और फॉर एग्जांपल ये वाली एक इमेज मुझे पसंद है, ये मैं इसका कॉपी एड्रेस करता हूँ। इमेज एड्रेस करने के बाद अब मैं वापस जाता हूँ अपने कोड पे, and then I will paste that address here. और जैसे मैंने एड्रेस पेस्ट करके कंट्रोल दबाया है, it should be printed on the app like this. तो ये इमेज प्रिंट होगी ऑनलाइन सोर्स से। You don't need any kind of you know image data inside your app, आप सिर्फ ऑनलाइन सोर्स से कर रहे हैं, ठीक है। तो ये मेरे पास वहां पे सेव हो गई है, राइट जी। अब हम वापस जाते हैं कोड पे, बड़ी हम सिस्टमेटिक वे में चलेंगे इस पूरे कोड के अंदर, so you need to be with me, otherwise आप चीजें जो हैं वो मिस कर जाएंगे, राइट। अब हमने क्या करना है, दूसरा काम था इनपुट लेनी है हमने। टाइटल के बाद take input from the user of app about the start and end date. आपको याद है ना, हमने स्टॉक मार्केट का डेटा स्टार्ट और एंड डेट का बताना है कि कहां कहां से कितना कितना लेना है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें साइड बार बनानी पड़ेगी। साइड बार, साइड बार के लिए आपको सबसे पहले साइड बार का हेडर देना है, उसको आप कह सकते हैं यूजर इनपुट पैरामीटर्स, या आप कह सकते हैं select the dates, select the parameters from below, something like that. तो मैंने ये लिखा, ये वहां पे प्रिंट हो जाएगा। नाउ आई विल ऐड तीन पैरामीटर, कौन कौन से? एक तो मैं स्टार्ट डेट ऐड करूंगा, एक एंड डेट ऐड करूंगा और तीसरा मैं टिकर लेवल ऐड करूंगा। ठीक है, तो तीन चीजें हमें चाहिए होती हैं। तो मैं अगर यहाँ पे लिखूं स्टार्ट अंडरस्कोर डेट, इसके लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे S T dot side bar dot date input, जब आप डेट इनपुट मांगेंगे तो यूजर आपकी डेट सेलेक्ट कर सकता है और आप एक स्टार्टिंग डेट ऑटोमेटिकली उसको देंगे कि यहां से स्टार्ट हो। मैं कहता हूं कि यार जो स्टार्टिंग डेट है ना वो 2020 की हो, यकम जनवरी 2020 की। इसी तरीके से मैं देता हूं एंड डेट, तो ये हो आपकी यकम जनवरी 2021, या इसको इकतीस बारह, इकतीस बारह दो हजार बीस कर लेते हैं। तो नाउ यू कैन सी कि यकम जनवरी 2020 से इकतीस बारह दो हजार बीस, यानी कि एक साल का हमारे पास इनपुट डेटा है जो हम दे रहे हैं, जो हम ऑटोमेटिकली उस इनपुट में दे रहे हैं। और साथ में हम यहाँ पे अब टिकर देते हैं। पहले मैं आपको ये दिखा दूं कि स्टार्ट और एंड डेट जो है वो किस तरीके से काम करती है, and then we will see कि टिकर हमारा किस तरीके से काम करेगा। मैं इसको ऐड करता हूँ। अब वहां पे जाते हैं हम और ये आपको मैं ऐप दोबारा से दिखाता हूँ। Now look here, date input का सबसे बड़ा फायदा भला क्या है, क्लिक करते हैं आपके पास कैलेंडर आ जाता है और एक लाइन ऑफ कोड में है, कोई बहुत बड़ी साइंस नहीं हमने लगाई है वेब ऐप बनाने के लिए। एक लाइन ऑफ कोड में कैलेंडर आ गया, यहां से दूसरा आ गया। तो ये हमने स्टार्टिंग डेट खुद से डाली है। यूजर अपनी मर्जी से भी सिलेक्ट कर सकता है कि मुझे जनवरी नहीं फरवरी चाहिए, सिर्फ फरवरी चाहिए। So the data will be fetched based on that thing. अब जाते हैं हम दोबारा से कोड के ऊपर। अच्छा, जो ऑनलाइन इमेज हम यूआरएल देते हैं ना, वो यूआरएल एक दफा सेव हो जाए तो वही से फेच करेगा। अगर वो यूआरएल ही डिलीट हो गया तो वहां पे इमेज शो होना बंद हो जानी है। So you need to update that. Okay जी, स्टार्ट एम आ जाएगा। अब हमने क्या करना है, ऐड टिकर लेबल्स लिस्ट, या सिंबल कहते हैं, टिकर सिंबल इसको बोलते हैं बाय द वे, लिस्ट। उसके लिए हम क्या करेंगे, यहां पे लिखेंगे टिकर इज इक्वल टू, हमने अब टिकर्स सेलेक्ट करने हैं। टिकर्स क्या होते हैं मैं भी आपको बताता हूँ। यहाँ पे बल्कि इसको टिकर अंडरस्कोर लिस्ट कह देता हूँ। हमने क्या करना है, यहाँ पे एक लिस्ट बनानी है इस तरीके से जिसके अंदर लेबल्स देने हैं। For example A A P L Apple का हो गया, कॉमा, फिर हमारे पास है जी दूसरा माइक्रोसॉफ्ट का एम एस एफ टी सिंबल होता है स्टॉक का। फिर हमारे पास तीसरा आता है जिसको हम बोल देते हैं जी डब्ल्यू जी, और फिर चौथा होता है जिसको हम जी डब्ल्यू जी एल बोल देते हैं। बाय द वे इन दोनों को देखिएगा ये किसके सिंबल है। फिर हमारे पास F B, Tesla, Nvidia, Adobe, PayPal, फिर इस तरह so on and so forth, Netflix वगैरह के सभी आ गए। अच्छा, ये मैंने एक सिंबल लिस्ट बना ली जो सैंपल है। अब मैं क्या करूंगा, एक ड्रॉप डाउन फंक्शन दूंगा कि यार यहां से अपनी मर्जी का सिलेक्ट कर लो यूजर को। उसके लिए हम क्या करेंगे, टिकर is equal to S T side bar select box, select the company या select the company ticker symbol and ticker list उसके अंदर ऐड कर दी। मैं जैसे इसको कंट्रोल एस करूंगा यू विल सी कि ये मेरी ऐप के ऊपर इस तरीके से आना शुरू हो गया। चेक करें तो ये जिस मैं सिंबल पे क्लिक करता हूं वो सिंबल मेरे पास आना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन हम सिंबल तो सिलेक्ट कर रहे हैं but we are not saying कि इसका करना क्या है। We are not at that point yet. हम क्या करेंगे, वापस जाते हैं अपनी ऐप के ऊपर। यहाँ पे ये आप देख सकते हैं ऐप हमारे पास है। Now we will write further codes. आपके पास टिकर की लिस्ट आ गई है, डेट आ गई है और टिकर की list, start and end date. अब हमने क्या करना है, हमने फर्दर आगे मूव करते हुए फेच करना है डेटा को। Fetch data from user inputs. कैसे करना है, यूजिंग वाई फाइनेंस लाइब्रेरी। हमने करना है जनाब यहाँ पे simply data is equal to, अब हमने क्या करना है, Y F dot download ticker start date उसकी और एंड डेट उसकी, सिंपल। तो हम अगर यहाँ पे स्टार्ट लगाएंगे तो स्टार्ट आ जाएगा, फॉर एग्जांपल कब से कब तक, एंड यहाँ पे एंड करेंगे तो एंड आ जाएगा, ठीक है। और ऑब्वियसली क्योंकि हमने डेट इनपुट दिया, हमें उसको चेंज करने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली हमारे पास वो इनपुट आ जाएगी। मैंने इसको रन किया तो हमारे पास कोई चेंज नहीं आएगी एज सच, क्योंकि हमने एक ऑब्जेक्ट के अंदर इसे स्टोर किया है। But now we have to print that object. कैसे उसको प्रिंट करेंगे, सिंपल है। अब हम इसको डेटा को व्यू करते हैं, एस टी डॉट राइट करने के बाद आप यहाँ पे अगर, अ, डेटा लिख देंगे तो ये पूरे का पूरा डेटा वहां पे व्यू हो जाएगा। लेट्स सी, ये आ गया जी आपके पास डेटा। अब जो हमने यहाँ पे फेच किया वो डेटा यहाँ पे आ गया। देखिएगा जरा, मैं एप्पल करता हूँ, डेटा चेंज। मैं यहाँ पे गूगल करता हूँ, डेटा चेंज। मैं यहाँ पे एफ बी करता हूँ, इसका डेटा फिलहाल इस जगह का अवेलेबल नहीं है। I don't know what's the problem, F B का कुछ और होगा। टेस्ला करता हूँ तो टेस्ला आ गया। अगर एनवीडिया का करता हूँ तो ये मेरे पास आ गया। एफ बी का मेरे ख्याल से सिंबल मेरे पास रॉन्ग आ रहा है। एफ बी का सिंबल क्या है, टिकर सिंबल इसका डिफरेंट होगा, we can change that later on. Meta हो सकता है इन्होंने चेंज ना कर दिया हो। मैं यहाँ पे करता हूँ मेटा, मैंने वहां पे चेंज किया Meta, yes it's Meta I think.
तो मैंने यहाँ पे इसको मेटा कर दिया। ऑब्वियसली उनका नाम चेंज हुआ है तो इस वजह से यहाँ पे इस तरीके से आ रहा है। ये मैंने अपने पास ये सेव कर लिया, ठीक है। जिसको भी आप क्लिक करेंगे उसका डेटा आ जाएगा। लेकिन एक प्रॉब्लम है यहाँ पे। प्रॉब्लम ये है कि ये जो डेट है ना, this is not being shown as column, ये इंडेक्स आ रहा है, बाकी कॉलम आ रहे हैं, क्योंकि ये आप देख रहे होंगे इसका कलर और बाकियों का कलर डिफरेंट है। और ऑल्सो जब हम डेटा को फेच करते हैं उसकी डेट जो है वो इंडेक्स के तौर पे आ रही है। हमने इंडेक्स साइड पे लाना है, डेट को एज अ कॉलम यहाँ पे लिखना है। तो उसके लिए थोड़ी सी हम प्रोग्रामिंग करते हैं। We go back to our code, code पे जाके अब यहाँ पे डेटा तो हमने कर लिया, लेकिन लिखने से पहले अब यहाँ पे थोड़ी सी चेंज करनी है। हमने add date as an as a column to the data frame. उसके लिए हम क्या करेंगे, हम डेटा डॉट इंसर्ट करेंगे। ये वही वाला फंक्शन है जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले दिखाया। जीरो इंडेक्स पे लेके आएंगे, डेट को लेके आएंगे और डेटा का इंडेक्स जो है उसको उठा के लेके आएंगे एज ए कॉलम। तो हमारे पास कॉलम के तौर पे आ जाएगा। फिर हम क्या करेंगे, डेटा बल्कि करने से पहले मैं आपको दिखाता हूं, मैं इसको रन करता हूं। अब अब देखिएगा ऐप में क्या चेंज आई। ये देखें डेट सेपरेट हो गई है एज ए कॉलम और बाकी डेटा हमारे पास एज इट इज आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे आप चेक करें हमारे पास इंडेक्स वैसे का वैसे है। मैं इस इंडेक्स को रीसेट करने वाला हूँ और वहां पे जो मैं कमांड दूंगा वो आप यहाँ पे चेंज देखेंगे, डेटा डॉट रीसेट इंडेक्स, इसको मैं करता हूँ, ये फौरन से रीसेट हो गया। और जो मैंने कमांड यहाँ पे यूज की है that is related to this data dot reset index, ताकि हमारे पास जो डेटा है वो इस तरीके से प्रिंट आउट हो जाए। तो ये जी हमारे पास डेटा आ गया इसका, हमने उसको रीसेट इंडेक्स कर लिया। और यहाँ पे मैं अब एक नया एस टी डॉट राइट करके एक नई चीज ऐड करता हूँ which is a kind of like this, data from start date और एंड डेट। इस तरीके से मैं लिख देता हूँ ताकि हमारा जो डेटा है वो किस तरह नजर आता है वो हमें पता चल जाए। अगर मैं यहाँ पे डबल हैशटैग लगाऊंगा तो वो हमें डिफरेंट किस्म का मार्कडाउन का स्टाइल दे देगा, but I write it like this, data from, और फिर मैं लिखता हूँ start to end date. So अगर मैं आपको दिखाऊं तो it will look like this. यहाँ पे आ जाएगा डेटा फ्रॉम दिस डेट से दिस डेट तक। अगर मैं डेट चेंज करता हूँ ना, वहां पे भी चेंज हो रही है। यहाँ पे अगर मैं तेईस से करता हूँ तो यहाँ पे भी तेईस आ रही है। So it's very easy to change the data और आप इस तरीके से प्रोग्रामिंग को यूज कर लेते हैं। लेट्स सी, अब वापस जाते हैं जी दोबारा। यहाँ पे हमने जो काम करना है उसको देखते हैं। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम आ, हम डेटा को एक और तरीके से भी प्रिंट कर सकते हैं। ये एस टी डॉट राइट वाला तरीका कार आपको समझ आ गई होगी। अगर हम डेटा को number of rows to display की बेस पे करना चाहेंगे कितनी डिस्प्ले करनी, we can do that as well. लेकिन मेरे ख्याल से ये इस, इसी तरीके से बेस्ट है, अ, इससे ज़्यादा करने की फिलहाल ज़रूरत नहीं है। Let's plot the data. Plot करने के लिए आप क्या करते हैं, हम यहाँ पे एक सब हेडर दे रहे हैं, अ, बल्कि इसका मैं बड़े वाला एक हेडर दे देता हूँ, इसको कहते हैं प्लॉट द डेटा या data visualization. Data visualization, plot the data. अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, फिगर बनाएंगे, पी एक्स डॉट लाइन की बन गई है हमारे पास, और हम यहाँ पे एस टी डॉट प्लॉटली चार्ट उसको फिगर को लिख देते हैं, और यहाँ पे हम डेटा डॉट कॉलम्स कर लेते हैं। इससे क्या होगा, हमारे पास पूरे का पूरा डेटा जो है वो प्लॉट के अंदर प्रिंट होके आ जाएगा। मैं आपको भी दिखाता हूँ, ये एक लाइन ऑफ कोड से क्या हुआ है, ये डेटा हमारे पास आ गया। ठीक है, अब आप देख रहे हैं कि डेटा बीच में छोटे से चार्ट में आ रहा है, और क्योंकि वॉल्यूम का डेटा ज्यादा है तो इस वजह से वो बाकियों को चेंज कर रहा है। मैं जैसे डिफरेंट डेटा को लेके आता हूँ तो मेरे पास वॉल्यूम का जो है सबसे ज्यादा आ रहा है, तो इस वजह से मैं डिफरेंट डेटा सेट को इस तरीके से चूज कर सकता हूँ। Even though I can zoom into the data like this, तो ये इंटरेक्टिव चार्ट एबिलिटी हमारे पास आ गई। इसको फिक्स कर सकता हूँ। अगर मैं दोबारा किसी एक डेट पे जाना है, स्पेसिफिक डेट पे क्लिक करूंगा या मैं होवर करूंगा तो मेरे पास आ जाएगी। मैं इस चार्ट को थोड़ा सा वाइड करना चाहता हूँ, यानी कि इस चार्ट को थोड़ा सा चौड़ा बनाते हैं ताकि पूरी पूरी जगह घेरे। अब यहाँ पे आपके पास हम क्या कर सकते हैं, विड्थ और हाइट का कॉलम भी दे सकते हैं ना हम, कि नहीं दे सकते? और अगर इसको डार्क बनाना है तो ये वाली थीम भी दे सकते हैं लाइक दिस, तो ये और भी अच्छा दिखेगा। जैसे अक्सर औकात आपकी, लेट मी सी, मैंने उसको मेरे ख्याल से, no it's not changing any theme, we will see later on. तो अभी के लिए हम यहाँ पे width is equal to 800, height 800, sorry 800 कह रहा हूँ, 1000 मल्टीप्लाइड बाय 6000 इसे कर लेते हैं। तो ये हमारा चार्ट थोड़ा सा फैला हुआ आ जाएगा। अक्सर औकात चीज़ों को, ऐसी चीज़ों को हम ख्याल में नहीं रखते तो वो मसला करती हैं लेटर ऑन। अब आप चेक करें, डेटा अच्छे तरीके से ट्रेंड में हमें नजर आ रहा है, जिसको भी हमने देखना, open, high, low, close. Usually हम क्लोज के कॉलम पे काम करते हैं। तो अब हमने ये चीज़ कर ली। अब यहाँ पे जो मैं सिलेक्शन कर रहा हूँ और मेरे पास डेटा विजुअलाइज हो रहा है, what if I have a select box here जिसमें मैं एक कॉलम को चूज कर लूं, तो वो ज्यादा बेहतर नहीं हो जाएगा? Let's do it. उसके लिए हम क्या करेंगे, हम बेसिकली अपने कोड के अंदर थोड़ी सी अमेंडमेंट करने वाले हैं, लाइक दिस। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे ये प्लॉट कर लिया, और बाय द वे ये प्लॉट प्लॉट करने से पहले प्लॉट द डेटा हमने तो कर लिया, यहाँ पे जो हमारे वहाँ पे आ रही थी चेंजेस, हम यहाँ पे दो किस्म की और इंफॉर्मेशन दे सकते हैं। पहली ये इंफॉर्मेशन है कि आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि select your specific date range on the side bar और zoom in to the plot and select your specific column. तो इस तरह की कोई इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं ताकि लोग जो है उस पर अमल कर सकें। ओके जी, अब हम क्या करते हैं, कॉलम को सिलेक्ट करते हैं। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ कॉलम इज इक्वल टू, यहाँ पे मैं कह देता हूँ add a select box to select column from data. Column is equal to, अब यहाँ पे लिखेंगे S T dot select box, select the column to plot की बजाय हम लिखेंगे सेलेक्ट द कॉलम, यहाँ पे simply to be used for modelling या forecasting, forecasting के लिए कर लेते हैं। यहाँ पे आपने लिखा तो जितने भी डेटा के कॉलम्स हैं ना उन सभी को आप वहां पे लेके आएंगे इन द वैल्यूज, ठीक है। मैं इसको कंट्रोल एस करता हूं तो यू विल सी हमारे पास एक इस तरीके से ये कॉलम आ गया। अब यहाँ पे डेट भी है, ओपन भी है, हाई भी है, क्लोज भी है and so on and so forth. आप डेट अकेली नहीं सिलेक्ट करते, तो आप ओपन से ऑनवर्ड स्टार्ट करेंगे, डेट से नहीं स्टार्ट करेंगे। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, स्ट्रिंग की जो लोकेशन है उनका फंक्शन मैं यूटिलाइज करूंगा which is related to this date column के अंदर वन से स्टार्ट करो, ठीक है। तो ये सिंपल सा एक रूल है कि आप डेट को नहीं लेंगे इसके अंदर, सिर्फ ओपन क्लोज और बाकी कॉलम्स को लेंगे। हम ये करने के बाद अब डेटा को सबसेट करते हैं, सब सेटिंग द डेटा। सबसेट करने के लिए हम क्या करते हैं, हमने सेलेक्ट बॉक्स का जो हमारे पास डेटा है वो लेते हैं, मतलब डेटा को हम अपडेट करते हैं। डेटा के अंदर जो डेट है, यानी कि डेट का कॉलम हम एज इट इज आगे मूव करेंगे, और जो सिलेक्टेड कॉलम है वो यहाँ पे आ जाएगा, यानी कि ये वाला ऑब्जेक्ट उठा के यहाँ पे आ गया, तो हमारा डेटा हो गया अपडेट। डेटा अपडेट करने के बाद हम उसको क्या करेंगे, उस डेटा को रीसेट इंडेक्स पे भी लेके आ सकते हैं हम। फॉर एग्जांपल अगर हम चाहें तो, बल्कि यहाँ पे करने की जरूरत नहीं है, हम यहाँ पे लिख सकते हैं S T dot write selected data, और यहाँ पे हम उसको प्रिंट करवा सकते हैं S T dot write data. Let's view this. तो हमारे पास अब क्या सीन चल रहा है जी, हमारे पास कुछ इस तरीके से सीन चल रहा है। हम यहाँ पे जो कॉलम सेलेक्ट करेंगे वही नीचे प्रिंट होगा, गौर कीजिएगा।
देखें क्लोज किया क्लोज वाला आ गया, एडजेसेंट क्लोज किया वो आ गया, हाई किया वो आ गया। So it will select automatically the column. क्योंकि हमने क्लोज पे ज्यादा काम करना है तो आप अपनी मर्जी से क्लोज पे भी कर सकते हैं। जिस कॉलम पे हम फोरकास्ट चाहेंगे वो आ जाएंगे फ्यूचर में, सही है। तो हमारा इतना काम हो गया। अब हमने अगला काम ये करना था इसी कोड के अंदर रहते हुए कि हमारे ये जो सिलेक्टेड कॉलम है ना वो सिलेक्ट होकर प्रिंट भी हो, ठीक है। तो हमने अपने पास सब सेटिंग कर ली है डेटा की। Now we can actually check कर सकते हैं कि डेटा किस तरीके से नजर आता है। और उसको चेक करने से पहले हम क्या कर सकते हैं, हम डेटा को प्लॉट भी कर सकते हैं और डिकम्पोज भी कर सकते हैं, जो हमारा अरीमा सरीमा मॉडल की बेसिक चीजें हैं। पहले मैं ये करता हूँ कि डेटा को चेक करते हैं फॉर स्टेशनरिटी। इसको एडीएफ, एडी फुलर टेस्ट से चेक करते हैं स्टेशनरिटी, क्योंकि जो अजम्पशन है हमारी अरीमा मॉडल की। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ एस टी डॉट, अब यहाँ पे हम कर देते हैं हेडर स्टेशनरिटी चेक, या हम मैं यहाँ पे लिखता हूँ इज डेटा स्टेशनरी, यानी कि डेटा के अंदर कोई ट्रेंड आ रहा है या वो स्टेशनरी है, ठीक है। उसके लिए फिर हम यहाँ पे एस टी डॉट राइट और यहाँ पे नोट हम दे देते हैं कि अगर डेटा में पी की वैल्यू लेस देन 0.05 हुई तो डेटा स्टेशनरी है, अदरवाइज नहीं, ठीक है। तो बेसिकली मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, अब हम एडी फुलर टेस्ट लगाते हैं, एस टी डॉट राइट, इसके अंदर AD Fuller underscore test data के कॉलम पे, जो डेटा हमने सेलेक्ट किया है उसके कॉलम पे ये टेस्ट लगाना है, और इस एक एडी फुलर टेस्ट को हमने इंपोर्ट भी करना है। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ from stats model T S A stat tools AD Fuller को हमने इंपोर्ट कर लिया, क्योंकि हमने पहले नहीं किया था। अब ये यहाँ पे चल पड़ेगा, यस, अब ये यहाँ पे टेस्ट जो है वो एडी फुलर टेस्ट जो है वो चल पड़ेगा। अगर मैं यहाँ पे एडी फुलर इस तरीके से लिखूं तो ये हमें बेसिकली ये बताएगा कि आपका डेटा स्टेशनरी है या नहीं। मैं सिंपली यहाँ पे जाता हूँ, देन यू कैन सी यहाँ पे हमारे पास डेटा की टाइप्स आ गई कि आपकी पी वैल्यू इतनी है, अगर पी वैल्यू इससे कम है तो ये हो जाएगा, फलां हो जाएगा, ठीक है। हमने क्या किया है, सिर्फ कॉलम के ऊपर हमने इस चीज को चेक किया है कि डेटा हमारे पास क्लोज है तो उसकी हमारे पास वैल्यूज कौन सी आ रही हैं एडी फुलर टेस्ट की और बाकियों की कितनी आ रही है। बट लेटर ऑन मैं उसी फाइनल चीज पे जाता हूँ दोबारा और इसको इस तरीके से लिखते हैं हम कि जब हमारे पास ये टेस्ट लगे तो ट्रू या फॉल्स के अंदर हमारे पास रिजल्ट्स आ रहे हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक कंडीशन लगाता हूं कि अगर इसका दूसरा इंडेक्स यानी कि वन नंबर डी या डेटा डॉट कॉलम का एडी फुलर का वन नंबर, तो अगर मैं सॉरी इसको यहाँ पे वन नंबर को लिखता हूं तो जो हमारे पास पी की वैल्यू आती है ना वो इस तरीके से प्रिंट हो जाती है।
ठीक है। अब मैं चाहता हूं कि ये ऑटोमेटिकली प्रिंट होने के बजाय ट्रू और फॉल्स दे। हमारा क्वेश्चन है इस डेटा स्टेशनरी, तो ये ट्रू और फॉल्स देने लग जाए। तो मैं बाकायदा क्या करूंगा, कोडिंग के अंदर मैं बोल दूंगा अगर ये वाली चीज is less than point zero five, simple इतना, और इसको मैं रिमूव कर देता हूं क्योंकि हमने वो चीज निकाल दिया कि कैसा आपका टेस्ट नजर आएगा। And if you go like this तो ये जनाब आपके पास फॉल्स और ट्रू देने लग जाएगा। बड़ी सिंपल सी एग्जांपल है, चेक करें। आपका वॉल्यूम जो है वो स्टेशनरी है, बाकी सारी चीजें जो हैं आपकी स्टेशनरिटी उनकी नहीं है, ट्रू और फॉल्स में डायरेक्टली आ गया। तो ये अजम्पशन है, इसका मतलब अगर डेटा स्टेशनरी है, है तो आपका अरीमा मॉडल लगेगा, अदरवाइज नहीं लगेगा, जो उसकी अजम्पशन है जो पिछले लेक्चर्स में मैंने आपको बताई है। अब हम क्या करते हैं, डेटा को डीकम्पोज भी करते हैं, ठीक है। Let's decompose the data. Decompose data को करने के लिए आपके पास बेसिकली आप बताते हैं डिकम्पोजिशन किस तरीके से, फिर आप यहाँ पे डिकम्पोजिशन का फंक्शन यूज करते हैं, डिकम्पोजिशन। तो आपका सीजनल डिकम्पोज का फंक्शन जो यहाँ पे आपने इंपोर्ट किया हुआ है स्टैट्स मॉडल से, वहां से उसे लेके आते हैं। सिर्फ डेटा के कॉलम पे आपने लगाना है, कौन सा कॉलम जो आपने सेलेक्ट किया हुआ है, ठीक है। मॉडल आपका एडिटिव है, पीरियड आपका वन करना है वन कर दें, ट्वेल्व करना है ट्वेल्व कर दें, सब टू you. तो मैं यहाँ पे सिंपली ये लगाता हूँ डिकम्पोजिशन। अब इसको प्लॉट करते हैं, S T dot write decomposition dot plot. अब आप देखिएगा क्या होता है। ये जनाब आपका डेटा है और ये डिकम्पोजिशन आपकी प्लॉट होके आ गई है, ट्रेंड, सीजनैलिटी एंड रेजिड्यू, ठीक है। आप इसी के अंदर से सीजन्स देख सकते हैं। जब सीजन्स इन्वॉल्व हों किसी भी एक time series के डेटा में, then we use that data set as, as it is, और सरीमा मॉडल के अंदर हम यूज कर सकते हैं। अरीमा जो auto regressive integrated moving average का मॉडल है उसके अंदर सीजन्स के साथ हम उसे यूज नहीं कर सकते। तो ये डिकम्पोजिशन का फंक्शन हमने लगाया जो ऑलरेडी मैं आपको पढ़ा भी चुका हूँ। And then we move further. Decomposition तो होगी हमारे डेटा की, ठीक है, लेकिन हम सेम प्लॉट्स प्लॉटली में तो बना सकते हैं ना, make the same plots in Plotly. तो उसके लिए मैं सिंपली जो है आपका कोड यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ, मैं आपको कोड समझा देता हूँ। हमने प्लॉटली अंडरस्कोर चार्ट यानी कि P X dot line, Plotly का कोई भी प्लॉट हो उसको एक P X dot line plot है, एक्स पे हमारी डेट है तीनों में, वाई पे एक में डिकम्पोजिशन का ट्रेंड है, दूसरे में डिकम्पोजिशन की सीजनैलिटी, तीसरे में रेजिड्यू, ट्रेंड सीजनैलिटी रेजिड्यू। और हमने क्या किया, यहाँ पे उनकी विड्थ को इंक्रीज किया, ठीक है, यहाँ पे उनका टाइटल लगा दिया प्लॉट का, और साथ में हमने लेबल दे दिया एक्स और वाई एक्सिस के, ठीक है, और लाइन का कलर दे दिया एंड पे।
सही हो गया। तो ये हमारे पास लाइन का कलर और लाइन की डैश और बाकी चीज़ें लगाने के बाद आपके पास WebApp आपकी कुछ इस तरीके से नजर आएगी, लाइक दिस। ये रही जी आपकी सीजनैलिटी और बाकी चीज़ें, ठीक है। ये चेक करें। तो अगर इसको मैं थोड़ा सा डाउन लेके जाता हूँ तो इस तरीके से आपको डिफरेंट किस्म का ट्रेंड आ गया, सीजनैलिटी आ गई और रेजिड्यू आ गया। आप कहीं पे भी जाके इसको होवर भी कर सकते हैं, then you can view that as well, right. तो बारह सौ की बजाय इसको हज़ार भी कर सकता हूँ क्योंकि ये ज़्यादा ही विड्थ इसकी हो गई है। अगर इसको मैं थाउजेंड करूँ, it will look somehow like this, ठीक है। तो ये हमने उन्हीं प्लॉट्स को उसमें बना लिया। सो इसमें कोई बड़ी साइंस नहीं थी, हमने प्लॉटली यूज किया और वही बना लिया। अब हम मॉडल को रन करते हैं। Let's run the model. जो हमारा मॉडल है, अजम्पशन आपको पता होनी चाहिए और ट्यूनिंग का पता होना चाहिए, इस वजह से ये बड़ा सिंपल हो जाएगा हमारे लिए। हम क्या करते हैं, अब यूजर से पूछेंगे भाई, क्योंकि सरीमा अरीमा मॉडल के लिए पी डी क्यू तीन इंपॉर्टेंट चीजें हैं। Let's ask the user, user input for three parameters, कौन कौन से हैं, बल्कि of the model and seasonal order के लिए, क्योंकि आपको पिछली क्लास में मैंने बताया कि आप खुद से भी चूज कर सकते हैं और पूछ सकते हैं यूजर से। P is equal to, आप यहाँ पे side bar select the value of P, zero से फाइव तक दें तो बेहतर है, ज्यादा लिमिट ना दें, ठीक है। आप इनपुट वैल्यू भी उससे पूछ सकते हैं और स्लाइडर भी लगा सकते हैं। तो मैं इसको स्लाइडर लगाता हूँ, क्यू वैल्यू के इज इक्वल टू, आप उसकी वैल्यू भी पूछ सकते हैं, पी डी आना था, डी इज इक्वल टू यहाँ पे इस तरीके से। तो वन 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 हम वैसे रखते हैं या two one one, two one two रख लेते हैं, जो हमारा बेसिक मॉडल इस पे काम करता है। फिर सीजनल ऑर्डर रख लेते हैं, सीजनल पी या इसको सीजनल ऑर्डर बोलते हैं। तो हम यहाँ पे भी वैल्यू सेलेक्ट कर लेते हैं और यहीं पे हम स्लाइडर बार की बजाय नंबर इनपुट ले लेते हैं और इसको हम साइड बार पे नहीं लगाते, मेन चीज पे लगाते हैं, साइड बार पे नहीं अच्छा लगेगा। Number input, select the number value, zero से पाँच तक लेंगे, बल्कि पाँच तक नहीं, इसको चौबीस तक कर लेते हैं और बारह की वैल्यू हम लगा देते हैं सीजनल ऑर्डर की। तो ये जनाब हमारे पास इस तरीके से ये ऐप के अंदर आ जाएगा। ये मैंने कोडिंग की है, यहाँ पे ये तीन चीजें मैंने लगाई हैं, ठीक है, पी डी क्यू और सीजनल ऑर्डर, और यहाँ पे ये आपको ऐप में इस तरीके से नजर आएगा। मतलब आप यूजर से पूछ सकते हैं आप इसकी वैल्यू क्या रखनी है, उसकी क्या रखनी है, उसकी क्या रखनी है, और आपके पास वो वैल्यू चेंज होती जाएंगी and it makes a swift change. तो टू वन टू ठीक है, बारह यहाँ पे ठीक है। तो ये पी डी और क्यू तीन वैल्यूज आपके पास आ गई। अब इनके अंदर आप किस तरीके से पी डी क्यू की वैल्यू को अरेंज करने के बाद मॉडल को ट्रेन करते हैं। जस्ट अ मिनट, मैं ये मॉडल ट्रेन कर लूँ and then we will see questions हम लेते हैं फिर। Just give me one second. मैं अब यहाँ पे मॉडल को लेता हूँ। मॉडल इज इक्वल टू हमारा जो मॉडल है S M dot T S A SARIMAX हमने लगाना है, डेटा के कॉलम पे लगाना है, ऑर्डर पी डी क्यू जो यूजर की इनपुट्स हैं यहाँ पे पी डी क्यू वो वाली रखनी है, सीजनल ऑर्डर भी वही रखनी है and so on and so forth. ये हमारे पास मॉडल जो है वो इस तरीके से आ जाएगा। देन हम मॉडल को ट्रेन करेंगे तो model is equal to model dot fit हो जाएगा। फिर हम क्या करते हैं, फिर हम मॉडल को ट्रेन करने के बाद यहाँ पे मॉडल की समरी को भी प्रिंट कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, प्रिंट मॉडल समरी। उसके लिए सिंपली हमें क्या करना पड़ेगा, S T dot header model summary और S T dot write model dot summary, और इसके बाद मैं एक लाइन लगा दूंगा just to separate this for upcoming agendas. ये आप देखिएगा क्या होता है आपकी मेन ऐप में। ये मॉडल रन कर रहा है, इट विल टेक टाइम. जितनी देर को वो रन करता है मैं आपको कोड दिखा देता हूँ। So this is how I make, this is the model. आप पी डी क्यू की वैल्यू लगाते हैं, देन आप मॉडल को डिफाइन करते हैं कि ये हमारा मॉडल है, ये वैल्यूज है हमारी, और फिर आप मॉडल को फिट करते हैं। जैसे मॉडल आपका फिट हो जाता है इसका मतलब वो ट्रेन हो गया। अब आप मॉडल की समरी को यहाँ पे प्रिंट करते हैं और वो सारा कुछ आपके पास फिर ऐप के अंदर इस तरीके से आता है। ये रहा ये आपका मॉडल। मॉडल की समरी ये है कि सरीमैक्स मॉडल है, इसके ये ये पैरामीटर है, कब बना, कितने टाइम पे आपने इसको चेक किया, इसकी ए आई सी कितनी है, बी आई सी कितनी है, लॉग लाइकलीहुड कितना है, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस कितनी है। तो ये एक्यूरेसी के पैरामीटर्स होते हैं बेसिकली।
सैंपल कितने हैं, ठीक है, और फिर कोवेरियंस टाइप कौन सी है, कोएफिशिएंट क्या है, स्टैंडर्ड एरर कितनी कितनी आ रही है, पी की वैल्यू कितनी कितनी आ रही है, और so on and so forth. There are many other parameters जो मॉडल को समझने के लिए ज़रूरी होते हैं। मैंने ये लाइन इस वजह से लगाई क्योंकि इसके अंदर ये पूरी मॉडल की समरी आ गई, राइट जी। तो मॉडल की समरी हमारे पास आ गई है, मॉडल ट्रेन हो गया। अब होता यह है कि जैसे आप पी की वैल्यू यहाँ पे चेंज करेंगे आपका मॉडल दोबारा से रन होगा, जैसे आप डी की वैल्यू चेंज करेंगे मॉडल दोबारा से रन होगा, क्योंकि ये मॉडल के पैरामीटर्स हैं और आप डिफरेंट पैरामीटर्स को उनकी बेस पे देख सकते हैं। अगर आप मॉडल के पैरामीटर तीन या चार रखेंगे पी की value, so it will be slower. अगर आप एक या दो रखेंगे इट विल बी फास्टर। तो खैर ये मेरे पास इस तरीके से मॉडल हमारा ट्रेन हो गया। अब हमने प्रेडिक्शन करवानी है और उस मॉडल की प्रेडिक्शन को प्रिंट करना है। We are really near to the finishing point, और थोड़ा सा बस सब्र and then everything will be fine. अब हम करते हैं इसके बाद predict the values, future values, जिन्हें हम forecasting भी बोलते हैं, जिसे forecasting करते हैं हम आने वाले टाइम के लिए। उसके लिए हम किस किस तरीके से forecasting करते हैं, इट्स वेरी सिंपल। आप अपने मॉडल को फोरकास्ट पीरियड उससे प्रेडिक्ट करेंगे। मैं यहाँ पे लिखता हूँ फोरकास्ट पीरियड, आप कितने टाइम के लिए करना चाहते हैं, तो आप नंबर इनपुट लेंगे कि आपको कितने दिनों के लिए फोरकास्ट करना है। एक से तीन सौ पैंसठ तक की वैल्यू है, मैंने तीस स्टार्ट में दी है कि तीस आप वैल्यू ले लें, या इसको दस भी दे सकता हूँ। So it's up to me. Select the number of days to forecast in future, अपने डेटा की बेस पे कितना आपने फोरकास्ट करना है। मैंने यहाँ पे फोरकास्ट पीरियड सेलेक्ट कर लिया। फोरकास्ट पीरियड सेलेक्ट करने के बाद मतलब इनपुट यूजर से मांगी। अब इसके बाद क्या करना है, हमने प्रिडिक्ट करनी है वैल्यूज फॉर फोरकास्ट पीरियड। उसको हम बोलेंगे यहाँ पे हम प्रिडिक्ट द फ्यूचर वैल्यूज। वो कैसे करेंगे, इसको बोलते हैं प्रेडिक्शंस या फोरकास्ट भी आप बोल सकते हैं। तो उसके लिए सिंपल क्या है, मॉडल डॉट गेट प्रेडिक्शन भी इसे कर सकते हैं, गेट फोरकास्ट भी कर सकते हैं, but I will use get predictions. Step आपने बताने हैं साथ में, मॉडल डॉट गेट प्रेडिक्शन के बाद इसके अंदर आपने बताना है कि कहां से कहां तक। मैं कहता हूं स्टार्ट इज इक्वल टू आपका डेटा का जो, बल्कि इसकी बजाय मैं इसको लेंथ कर लेता हूं, लेंथ ऑफ डेटा, डेटा की लेंथ से लेके एंड करना है हमने लेंथ ऑफ डेटा, यानी कि जितनी आपकी वैल्यूज है ना स्टार्ट से लेके एंड तक, यानी कि आपकी लेंथ जो है दो सौ इक्यावन से आगे दस दिन का आपने जो फोरकास्ट पीरियड यहाँ पे वैल्यू यूजर देगा वो प्रेडिक्ट करनी है। तो हमने प्रेडिक्शंस ले ली। गेट प्रेडिक्शन लेने के बाद हम प्रेडिक्शंस को ही उसका मीन को सेपरेट कर लेते हैं, क्योंकि हमें मीन चाहिए प्रेडिक्शन का, ठीक है। जो प्रेडिक्शन का एक कॉलम हमारे पास बनेगा उसके अंदर सिर्फ हमने मीन लेना है। उससे क्या होगा, I will show you the app now, उसकी बेस पे फिर हम आगे मूव करते हैं। ये आपकी ऐप बन रही है। जैसे ही आपके पास यहाँ पे ये मॉडल जो है वो ट्रेन होके शो होगा, इसके बाद आप क्या करेंगे, आप अपना यूजर ऑफ, अ, प्रेडिक्शन नंबर जो है उसे सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। यूजुअली इट टेक्स टाइम, जैसे ऐप हमारे पास, अ, चलती है then I will show you कि ये किस तरीके से हमारा प्रोसीजर जो है वो परफॉर्म करती है। ओके, तो ये प्रेडिक्शन हमारी अभी तक रन हो रही है। जैसे ये मेरे पास रन होती है मैं आपको दिखा देता हूँ। ऑब्वियसली ये मेरे पास रन हो गई है। Takes little bit of time क्योंकि हम time series का डेटा पे काम कर रहे हैं। अब चेक करें, मैंने इनपुट ली वन वन टू की, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने वेदर, अ, फोरकास्ट का डेज बताने हैं, select the number of days to forecast, ठीक है। तो वो यहाँ से मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, जितना भी मैंने करना है, तो मेरे पास वैल्यू आती जाएंगी। हम वैल्यू तो ले रहे हैं प्रेडिक्शंस की, लेकिन हम ये नहीं देख रहे कि उनको प्रेडिक्ट कैसे करवाना है। So now we have to follow दो स्टेप के प्रेडिक्टेड वैल्यूज को प्रिंट कैसे करवाना है या उसको प्लॉट कैसे करवाना है। अब यहाँ पे मैं प्रेडिक्शन फोरकास्ट से पहले एक छोटा सा कोड यूज करने वाला हूँ, दिस वन। ये बेसिकली टैग्स यूज करके ना आप कोड को खूबसूरत बना सकते हैं, एच टी एम एल टैग्स को यूज करके, लाइक दिस, ठीक है। कैसे खूबसूरत बनता है मैं आपको दिखाता हूँ। जब आप इसको सेव करेंगे now it will actually make things easier. आपका ये जो टास्क है फोरकास्ट द डेटा, ये फिफ्टी पी एक्स पे आ जाएगा पिक्सल पे, और बड़ा होके ग्रीन कलर के आ जाए, अंदर आ जाएगा बोल्ड में, ठीक है। तो आपके पास डेटा अच्छे तरीके से शो होना स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि हेडिंग अच्छी आ जाएगी। By the way this was just for the sake के आप किस तरीके से चीज़ों को, अ, प्रिंट कर सकते हैं। हमने प्रेडिक्शंस ले ली, उनके मीन ले लिए। अब हमने क्या करना है, हमने प्रेडिक्शंस के अंदर ना, अगर मैं आपको प्रेडिक्शंस यहाँ पे दिखाऊं तो प्रेडिक्शन के अंदर हम डेटा को शो करवाते हैं।
लाइक like अगर मैं यहाँ पे लिखूं एस टी डॉट राइट और उसके अंदर प्रेडिक्शंस, तो हमारा डेटा कुछ डिफरेंट वे में शो होगा, which I will show you in a minute. जैसे मेरे पास कोड रन होता है और हम क्या करते हैं, उसके इंडेक्स लगाने होते हैं। वो डेटा इंडेक्स के बगैर होता है, यानी कि उसकी डेट का कॉलम नहीं होगा डेटा के ऊपर, ठीक है। तो हमने डेट का कॉलम ऐड करना है उसके अंदर। So we will do that now. और उसके लिए मैं सिंपली क्या करता हूँ, add index to the predictions. ये बैक एंड की कोडिंग मैं आपको दिखा रहा हूँ। फ्रंट एंड पे जो होगा वो बिल्कुल सिंपल सा आपको रिजल्ट नजर आएगा, which we will see in a minute. अब यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, प्रेडिक्शन के इंडेक्स देने हैं। तो अगर हमारे पास प्रेडिक्शंस ऑलरेडी मौजूद हैं, उसके इंडेक्स देने के लिए हम करेंगे प्रेडिक्शंस डॉट इंडेक्स, इसको हम करते हैं is equal to P D dot range, और हम कर देते हैं स्टार्ट। हमने कहाँ से करना है मैं वो आपके बताता हूँ। स्टार्ट हमने करना है एंड डेट से। जो हमारी एंड डेट है ना, वहां से प्रेडिक्शन स्टार्ट होनी है। ये हम एंड डेट से स्टार्ट करेंगे, डेट रेंज बना रहे हैं, ऑटोमेटिकली डेट रेंज हम खुद से बना रहे हैं बेस्ड ऑन द इंडेक्स। तो जहां पे हमारा एंड डेट खत्म होगी उससे आगे हमने प्रेडिक्शंस को डेट का इंडेक्स लगा देना है। फ्रीक्वेंसी हम बता रहे हैं डेज की बेस पे, यानी कि जितने नंबर आएंगे, जो लास्ट डेट है हमारी इकतीस दिसंबर, इस कोड का मतलब यह है इकतीस के बाद जो अगला दिन आएगा वो पहले डेट उसकी आए, फिर अगली, फिर अगली, फिर अगली, फिर अगली, वो डेट ऑटोमेटिकली फैच हो जाए हमारे इंडेक्स के अंदर। तो इस तरीके से फिर हमारी जो प्रेडिक्शंस होंगी उसको हम बेसिकली एक डेटा फ्रेम के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। प्रेडिक्शंस इज इक्वल टू, ये हमारे पास डेटा आ जाएगा, इसको मैं कॉलम को रहने देता हूँ, and then we can further have a look. लेकिन before that I want to show you जो पिछला हमने कोड चलाया था, ये आपका प्रेडिक्शन इस तरीके से नजर आ रही है और ये प्रेडिक्शन विदाउट एनी डेट है। हमारा अब वाला काम है यहाँ पे डेट्स ऐड करना, वो हम कर रहे हैं। तो प्रेडिक्शन इस तरीके से आपको नजर आ रही सोलह दिनों की। Now we are adding dates, और वो हमने कैसे ली है, जहां पे डेट खत्म हुई ना उससे आगे हम डेज की बेस पे प्रेडिक्शन की डेट ले रहे हैं, यानी कि अगर सोलह वैल्यूज हैं तो अगले सोलह दिनों की डेट्स खुद ब खुद ऐड हो जानी। स्क्रीन अब ठीक है। यहाँ पे अगर सोलह दिनों की डेट्स हैं हमारे पास तो ऑटोमेटिकली ऐड हो जानी है, ठीक है, क्योंकि हमने वो डेट का कॉलम वहां पे ऐड कर दिया। अब हमने क्या करना है, अभी भी ये इंडेक्स के तौर पे डेट आई है, अब हमने उसको कॉलम के तौर पे ऐड करना है, ठीक है। तो हम ऐसे करेंगे, जो प्रेडिक्शन के इंडेक्स हैं वो डेट के कॉलम में आ रहे हैं, जैसे हमने स्टार्ट में किया था।
जैसे हमने इसको इंडेक्स दिया, now we can write S T dot write, predictions भी हम लिख सकते हैं यहाँ पे बेसिकली तो, और फिर हमारा जो ओरिजिनल एक्चुअल डेटा वो भी लिख सकते हैं, S T dot write actual data comma data. मैं इसको सेव कर रहा हूँ। Obviously it will take time क्योंकि पीछे मॉडल पूरा ट्रेन होगा फिर आगे चलेगा सारा कुछ, so we need to wait a little bit जब तक ये मॉडल जो है वो हमारा चलता है। आपको फिर मैं फाइनल डेटा इसका दिखाता हूँ कि ये किस तरीके से डेटा बना है हमारा। तो ये हमने बेसिकली इस स्टेप में डेट का कॉलम ऐड किया है प्रेडिक्शंस में। Now we will plot at the end, और उसके लिए हम प्लॉटली को यूज करेंगे। तो मैं यहाँ पे कोड लिख देता हूँ प्लॉटली का। The web app look like, looks like this. ये देखिएगा, यहाँ पे हमने स्टार्ट किया बिल्कुल शुरू से, हमने तस्वीर वगैरह ऐड की, लेफ्ट साइड पे यूजर इनपुट ली, select the company आ गया, जो भी स्टॉक आपने लेने थे। करने के बाद पहले उसका डेटा यहाँ पे आया, डेटा उस फॉर्म में आया जो हम डालना चाहते थे, ठीक है, फ्रॉम और टू भी आ गया। फिर हमारे पास Data Visualization आ गई। Data Visualization को देखें तो हम इसको क्लिक क्लिक कर करके देख सकते हैं। फिर हम एक कॉलम यहाँ से सिलेक्ट करते हैं, वो कोई भी हो सकता है, क्लोज का हो सकता है, वो दूसरा हो सकता है। कॉलम सेलेक्ट करने के बाद डेटा स्टेशनरी है या नहीं है वो देखा हमने, डिकम्पोज किया डेटा को, प्लॉट किया decomposition in Plotly to see further. फिर हमने क्या किया, पी डी एंड क्यू की वैल्यू सेलेक्ट की, जो तीन पैरामीटर होते हैं अरीमा या सरीमा मॉडल के अंदर। फिर हमने मॉडल लगाया, जो हमारे मॉडल की आउटपुट है वो यहाँ पे आ गई कि कौन सा मॉडल लगाया। फिर हमने देखा कि हमने कोई फोरकास्ट की number of 16 days from the last date of the data, ये हमारे पास प्रेडिक्टेड मीन उसका आ गया, लेकिन we were not satisfied with that, तो हमने क्या किया, डेट का इंडेक्स डाला। जैसे हमने डेट का इंडेक्स डाला, still we need to reset the index ताकि ये जीरो से स्टार्ट हो, ठीक है, we have to do that. जैसे हम इसको जीरो से स्टार्ट करेंगे देन हमारे पास एक्चुअल डेटा ये है, प्रेडिक्टेड डेटा ये है। So we just need to reindex this data और ये वाली प्रेडिक्शन मीन को हमें रिमूव करना है, ठीक है। और यहाँ पे हमें हमेशा या ज्यादातर लोग जो हैं वो क्लोज पे काम करते हैं, तो हम क्लोज का डेटा यहाँ से लेते हैं।
अब मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ कि how it looks like here. ये जी मेरे पास जो मैंने प्रेडिक्शंस को एस टी डॉट राइट किया था, मैं इसको कमेंट आउट कर रहा हूँ ताकि ये वाली प्रेडिक्शन ना आए हमारे पास, ये वाली है। हमने यहाँ पे इंसर्ट तो कर दिया, यहाँ पे प्रेडिक्शन का रीसेट इंडेक्स करना था वो भी कर दिया, और ये हमने प्लॉटली के कुछ प्लॉट बना दिए। Now we will run this app again और आपको अच्छे से पूरे का पूरा डैशबोर्ड अब नजर आ जाएगा। फिर हम एक बटन ऐड करेंगे and then the dashboard is almost finished. लें जनाब, ये आपका डैशबोर्ड कुछ इस तरीके से आपको नजर आ रहा है। क्लोज के ऊपर ये डिकम्पोजिशन है, यहाँ तक मैंने आपको दिखा दिया था सारा। ये मॉडल की समरी अभी भी रन कर रही है, but it will be fine in a minute and then we will see nice Plotly plots at the end here. Obviously ये आपके सिस्टम पे डिपेंड करता है कितना हैवी सिस्टम है, उसकी बेस पे आप डेटा को अच्छे से चेक कर सकते हैं। ये जनाब आपका ये है जी मॉडल जो ट्रेन मॉडल है, चेक करें, ये हमारी एक्चुअल वैल्यूज हैं, ये सारी ब्लू वाली, और ये प्रेडिक्टेड वैल्यूज हैं जो हमारे पास रेड वाली हैं। एक्चुअल वर्सेस प्रेडिक्टेड हम इस तरीके से देख सकते हैं। और ये स्क्रीन से थोड़ा सा बाहर जा रही थी मेरे पास, बट I will see. तो अगर मैंने सिर्फ एक्चुअल को शो करवाना है तो प्रेडिक्टेड पे क्लिक कर दूंगा, प्रेडिक्टेड को करवाना है तो एक्चुअल को। सो, हमारी प्रेडिक्टेड वैल्यूज ये हैं, और आप आप चेक करेंगे डेट के साथ आ रही है। इकतीस दिसंबर की ये है, दो जनवरी की ये है, ये यकम की है, और आपके पास हर डेट का स्टॉक मार्केट का डेटा आ रहा है, which is kind of accurate, क्योंकि हमारा जो मॉडल है वो एक्यूरेट है। अब आप खुद देखें कि ये हमारे पास डेटा है, मैं जैसे ही यहाँ से पी की वैल्यू को दो करता हूँ ना, पूरे का पूरा मॉडल दोबारा से रन करेगा और वो पूरी की पूरी फिगर्स को अपडेट कर देगा। सो, अगर आपने इसको हैवी मशीन के ऊपर डिप्लॉय किया हुआ है इस पूरे मॉडल को, it will work in like seconds. Otherwise मेरे पास भी सेकंड पे कर रहा है, लेकिन यूजुअली इट्स रियली स्लो। तो जैसे ये हमारे पास डेटा यहाँ पे शो होगा, we can actually predict the prices of upcoming days. और आप देख रहे हैं, अगर आप डेटा को देखें तो प्रेडिक्शन का डेटा यहाँ पे भी आ रहा है डेट वाइज, ये डेट वाइज डेटा यहाँ पे भी आ रहा है कि यहाँ पे अठासी था, यहाँ पे उनानवे हो गया और यहाँ पे पचानवे हो गया, and you can see the data set like this. अब ऑब्वियसली ये डेटा हैवी किस्म का है और हमारा मॉडल भी हैवी है। You can see the data set, look, आप इस पर स्क्रॉल भी कर सकते हैं हर डेट के बारे में और आप इसको प्रेडिक्ट भी कर सकते हैं। हमने सोलह दिनों को प्रेडिक्ट किया and you can see the change P two के बाद यहाँ पे एक्चुअल चेंज जो हमें नजर आ रही है। यहाँ पे अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करूं, ये है जी आपकी प्रेडिक्टेड वैल्यूज।
ठीक है, ये आपकी प्रेडिक्टेड वैल्यूज है। मैंने इसको यहाँ पे फिट कर देता हूँ, ये हमारा डैशबोर्ड यहाँ तक बन गया। Still it's kind of wider, तो मैं क्या करता हूँ, दोबारा वी एस कोड पे जाता हूँ। अब यहाँ पे चेक कीजिएगा, मैं इसकी विड्थ जो है थाउजेंड कर देता हूँ, जो मैंने पहले भी की थी। ये हमारे पास इसका प्लॉट आ गया जी प्रेडिक्टेड का। अब यहाँ पे हमने एक बटन देना है। बटन किस चीज का देना है, मैं दोनों के सेपरेट प्लॉट भी बनाना चाहता हूँ और उनके बटन दिखाना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पे एक दो बटन ऐड करूंगा, add buttons to show and hide separate plots. उसके लिए हम क्या करेंगे, सिंपली शो प्लॉट्स करना है। अगर show plots is equal to false, मतलब स्टार्ट में हम प्लॉट्स को शो नहीं करवा रहे, ठीक है। फिर हम कहते हैं if S T dot buttons, जिसका नाम है शो प्लॉट या शो सेपरेट प्लॉट कर लेते हैं, बटन का नाम है शो सेपरेट प्लॉट्स, अगर ये क्लिक है, ठीक है, इफ नॉट देन हम करेंगे शो अंडरस्कोर प्लॉट्स और इसको हम शो प्लॉट्स को ट्रू कर देंगे। अब यहाँ पे हमने दोनों प्लॉट्स का कोड लिखना है। इससे क्या होगा, हमारा एक बटन बन जाएगा, जैसे हम उस पर क्लिक करेंगे हमारे पास कोड आ जाएगा। तो ये मैं वही प्लॉटली का कोड लिख रहा हूँ जो हमने ऊपर बनाया, दोनों का इकट्ठा separate plot, for example date और एक्चुअल और प्रेडिक्टेड मीन का हम बेसिकली यहाँ पे शो करवा रहे हैं, ठीक है। और जैसे हमारे पास प्लॉट यहाँ पे शो होगा वी विल सी, एल्स हम क्या करेंगे, एल्स हम शो प्लॉट्स को फॉल्स कर देंगे, ठीक है। अब ये तो हो गया एक बटन। ये कैसे काम करता है, मैं इसको रन करता हूँ ताकि हमारे पास जब तक हम दूसरा बटन बना रहे हैं तो ये वहां पे रन कर जाए। ये असल में एक बटन होगा जिस पे आप क्लिक करेंगे ना तो सेपरेट प्लॉट्स बन जाएंगे एक्चुअल और प्रेडिक्टेड का, ठीक है। अगर एक और बटन इसमें हम ऐड करें, सेम प्लॉट का बटन होगा, उसको अगर हम ऐड करते हैं तो वो हाइड बटन होगा। अगर आप उस पर क्लिक करेंगे like this, hide plots is equal to false, start में वो बटन नहीं प्रेस, अगर आप उसको प्रेस करते हैं तो प्लॉट्स को हाइड कर दो, यानी कि ट्रू कर दिया उसको मैंने कि प्लॉट्स को हाइड कर दो, अदरवाइज उसको चलता रहने दो। तो मैं इसको भी प्रेस करता हूँ, होपफुली ये मेरे पास आ जाएगा सारा कुछ। एंड एट द एंड मैं यहाँ पे मार्कडाउन की कुछ चीज़ें देता हूँ कि thank you for using the app, और मैं अपनी गिटहब, लिंक्डइन और बाकी चीज़ों के लिंक दे के इमेजेस के साथ उनको हाइपर लिंक बना दिया।
सो ये सारी बात है, आपने लिंक लेना है इमेज का, उसको ऊपर आपने एक डायरेक्टेड रीडायरेक्ट लिंक दे देना है, यानी कि उसके ऊपर कोई इमेज पे क्लिक करे तो डायरेक्टली हमारा हाइपर लिंक ओपन हो हर वेबसाइट का। तो मैंने वो दे दिया, फिर मार्क डाउन के थ्रू इस तरीके से उनको मैंने ऐड कर दिया। ये हमारा फाइनल डैशबोर्ड बन गया। मैं आपको दिखाता हूँ जनाब, ये इस तरीके से आपके पास डैशबोर्ड आएगा इंशाल्लाह अभी कुछ सेकंड्स के अंदर। And then you will see, बड़ा सिंपल सा है लेकिन इसकी पावर बहुत हैवी है। पावर ऐसे हैवी है कि अगर आप यही मॉडल, मैंने अरीमा सरीमा वगैरह यूज़ किया यहाँ पे, अगर आप इसी के अंदर ही R N N, L S T M, GRU, G R U वाले मॉडल यूज़ कर लेना और उनको सेव करके करें, फॉर एग्जाम्पल कैशे करके, उसका ये होता है एक दफ़ा मॉडल चला है वो कैशे हो जाता है। कैशे का मतलब ये होता है कि वो बार बार इतना टाइम नहीं लेता, एक दफ़ा ही आपका डेटा फेच हो गया, एक दफ़ा ही आपका मॉडल ट्रेन हो गया, उससे आगे चलेगा फिर। So you can do that one as well. मैंने बड़ा सिंपल कोड यहाँ पे आपको दिखाया, कोई बहुत बड़ा कोड नहीं दिखाया। So hopefully it will work in a way कि आप इसको पसंद करेंगे। अगर ना चला तो वी विल सी कि क्यों मसला आ रहा है। कल जब मैं इसे चला रहा था it was working very fast, तो आपके सिस्टम की स्पीड पे भी डिपेंड करता है। अभी इस वक्त मेरे पास सिस्टम की स्पीड स्लो है आई थिंक सो, या डेटा मैंने गूगल का ले लिए, कोई तो मसला है। सो वी विल सी। ऊपर से बनता आ रहा है, यहाँ पे मॉडल ट्रेन होने में ज़्यादा टाइम लगता है। ये देखें स्टार्ट स्टार्ट आया जी स्टॉक मार्केट का डेटा। आप यहाँ पे अपनी इमेज को डाल सकते हैं कि मैंने बनाया है, और इसमें इमोजीज वगैरह बहुत कुछ डाल सकते हैं जो मैं आपको दिखाता हूँ अभी। The app is created to forecast the stock market price of the selected company, जो आपने लेफ्ट साइड पे लेनी, ठीक है। And then you have the data here from और टू डेट, फिर डेटा विजुअलाइज आप करवाते हैं, इसके साथ छेड़खानी आप कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। और, और यहाँ पे क्लोज हमने सेलेक्ट किया तो क्लोज ही डेटा आ गया और वही आगे जा रहा है। डेटा स्टेशनरी है कि नहीं वो आ गया। Decomposition of the data, close, trend, seasonal, residues वो आ गया हमारे पास, और हमने डिकम्पोजिशन को सेपरेट भी बता दिया। आप इसके साथ भी बटन लगा सकते हैं। Then we selected two one and two P D Q value, जो स्टैंडर्ड है टू वन टू ही आप यूज कर लें तो वो बेस्ट होता है, ज़्यादा ना यूज करें स्टॉक मार्केट में, otherwise it will take time. और बारह हमने सीजनल ऑर्डर रख दिया, which are some hyper parameters of the model, जिसको हम सरीमा या सरी मैक्स मॉडल बोलते हैं, यानी कि seasonal auto regressive integrated moving average with exogenous values. So हमने इस तरीके से इसको देखा, इसके कुछ पैरामीटर्स आ गए। So here you can have an idea आपका मॉडल कितना अच्छा ट्रेन है या कितना अच्छा नहीं ट्रेन। फिर आप फोरकास्ट करते हैं, अगर आप अगली सोलह वैल्यूज को फोरकास्ट कर रहे हैं तो वो यहाँ पे प्रिंट हो जाएंगी लाइक दिस। आप इसको फर्दर सेपरेट करके भी देख सकते हैं। तो ये डेटा फ्रेम आपके पास आ गया, एक्चुअल वैल्यूज ये हैं, तो एक्चुअल वैल्यू और प्रिडिक्टेड वैल्यू, ये मैंने एक्चुअल बाद में इस वजह से लिखी है क्योंकि हम फोरकास्ट की हेडिंग के नीचे हैं। तो जो मैं आपको बता रहा था ना वो एच टी एम एल का कोड, ये उससे मैंने कलर किया है, तो आप भी उससे कर सकते हैं लाइक दिस।
फिर आपके पास यहाँ पे एक्चुअल वर्सेस प्रेडिक्टेड दोनों का ग्राफ आ गया। आप इसके साथ चेक भी कर सकते हैं कि आपकी प्रेडिक्टेड वैल्यू कहाँ पे है, एंड यू विल सी जहाँ पे रेड कलर आपको शो होना स्टार्ट हो जाए वो प्रेडिक्टेड है, अदरवाइज एक्चुअल है। तो यहाँ से मैं दिखा रहा था कि शो सेपरेट प्लॉट पे आप क्लिक करेंगे तो आपको सेपरेट प्लॉट मिलना स्टार्ट हो जाएंगे उसी कोड के, और अगर आप हाइड करेंगे तो वो हाइड हो जाएंगे। Obviously it's taking time but it's not a big deal. मैंने साथ ही फिर एच टी एम एल का कोड लगाया, thank you for using this app, share with your friends, something like that. अपना ऑथरशिप का लिखा कि किसने ये ऐप बनाई है, अबाउट डॉक्टर, अपना नाम जो भी था मेरा वो मैंने लिखा। And then I added hyperlinks for my LinkedIn, YouTube, Twitter, Facebook and GitHub profile. आप कैगल के भी यूज कर सकते हैं। आप इस पर क्लिक करेंगे तो फौरन वो आपको गिटहब की प्रोफाइल पे ले जाएगा। लिंक्डइन पे करेंगे तो वो मेरे लिंक्डइन की प्रोफाइल पे ले जाएगा। यूट्यूब पे करेंगे तो ऑब्वियसली मैंने यूट्यूब का लिंक दिया हुआ है Codanics का, जिसके ऊपर ये सारा कुछ हम कर रहे हैं, वहां पे ले जाएगा। And then Twitter and then आपके पास फेसबुक के ऊपर भी ले जाएगा। So these are few things जो आप कर सकते हैं। बाय द वे मेरा ट्विटर के अकाउंट क्यों नहीं चल रहा? ना कर, ओ आई सी, गलत कोड लिखा हुआ है, मैंने कहा पता नहीं बंद हो गया। तो इस तरीके से आपके सेपरेट प्लॉट बन जाएंगे। ये देखें जो मैंने बटन क्लिक किया था, और इसके बाद आप हाइड करेंगे तो यहाँ से हाइड हो जाएंगे। So this is how it looks like. अगर आप इस ऐप को देखें so it will work fine I think. Let me see, Twitter का मैंने सेट कर दिया। अब आप इसमें क्या कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ें ऐड कर सकते हैं। आप, आप अपनी मर्जी से डिफरेंट किस्म के स्टॉक की लिस्ट दे सकते हैं। यहाँ पे फाइंड सर्च का बटन भी दे सकते हैं कि किसी बंदे ने फाइंड करना है, स्टॉक की पूरी लिस्ट आपको मिल जाती है ऑनलाइन, आप उसको यूज़ करके यहाँ पे फाइंड सर्च का बटन दे दें तो वो खुद से सेलेक्ट करे। अब जैसे मैं यहाँ से एप्पल के स्टॉक लेता हूँ तो ये मेरे पास सारे का सारा एप्पल के स्टॉक पे चलना स्टार्ट हो जाएगा, सारा मॉडल एप्पल के स्टॉक। और it it will take time, क्योंकि ज़ाहिर बात है हमने एक हैवी किस्म का मॉडल इस पर ट्रेन किया है, तो इस वजह से it will take time. Otherwise आप ऑलरेडी ट्रेंड मॉडल भी ले सकते हैं। ये माइक्रोसॉफ्ट का है, एप्पल का भी नहीं चल रहा, देयर इज समथिंग रॉन्ग, नहीं चल रहा है। और आप यहाँ से क्लोज को सिलेक्ट कर लें एंड देन जैसे आपके पास ये मॉडल आए डिकम्पोज होने के बाद आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं, राइट जी। तो अगर आप एक छोटा सा टास्क इसके बाद करें which is regarding L S T M, R N N, L S T M और जी आर यू, ये तीन एल्गोरिथम इसके अंदर ऐड करके एक मल्टी मॉडल ऐप आप तैयार कर सकते हैं कि यहाँ से यूजर को ऑप्शन दे कि कौन सा मॉडल सेलेक्ट करना है, एल एस टी एम करना है, अरीमा सरीमा जो हमने पहले लिखा हुआ है वो करना है, सी एन एन करना है, ग्रू करना है, आर एन एन करना है या आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क सिंपल करना है। इवन दो रैंडम फॉरेस्ट का एल्गोरिथम भी इसके ऊपर चल सकता है, बूस्टिंग, ग्रेडियंट बूस्टिंग भी चल सकता है, एक्स जी बूस्ट भी चल सकता है। So you can make an app with multi model, और ज़ाहिर बात है उसको टाइम भी उतना ही लगना है अगर आप उसको ट्रेन करने बैठेंगे और विजुअलाइज करने बैठेंगे। Sometimes it it takes less time and sometime it takes more time. ये था जी हमारा A to Z project. Obviously इसमें आपको कुछ सीखने को ज़रूर मिला होगा, और एट द एंड Streamlit जो है एक नाइस तरीकाकार है, आप इसको डिप्लॉय भी कर सकते हैं ऑनलाइन एज एन ऐप। और उस इसको डिप्लॉय करने के लिए आपको काफ़ी चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है कि आपकी ऐप ऐप वर्किंग कंडीशन में है, उसकी रिक्वायरमेंट की फाइल बनानी पड़ती है, and then you have to create some other stuff as well, जिसके लिए आपको पाइथन का पैकेज और देयर आर मेनी थिंग्स, आपको गिटहब पे जाके इसको सेव करना पड़ता है और फिर वहाँ से आपको डिप्लॉयमेंट का Streamlit की आईडी बनाते हैं, गिटहब की रेपोजिटरी के साथ इसे लिंक करते हैं और उसे फिर आप पब्लिश कर सकते हैं। इस पे इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको बताऊंगा। अभी के लिए इतना ही। अगर आपका कोई क्वेश्चन है यू कैन राइट डाउन, या हम अभी विद इन फ्यू सेकेंड्स अपना क्वेश्चन लेते हैं।